Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, आपके घर में अगर छोटा बेबी है तो आपको बेबी के ओरल हाइजीन का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है, यानी उनके दांतों और गम्स की साफ़ सफाई करना ज़रूरी है, वरना आगे चलकर बेबी के दांत जो हैं जल्दी ही ख़राब होने लग जाते हैं, बैड ब्रेथ वाली प्रॉब्लम होने लग जाती है, यानी सांस में से स्मेल आने लग जाती है, या फिर आ, क्या होता है कि बच्चों को कैविटीज़ होने लग जाती हैं, डेंटल कैरीज होने लग जाती हैं, टूथ डिके जल्दी होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारी ही प्रॉब्लम आपके बेबीज़ को ना हो, इसके लिए ज़रूरी है कि आप स्टार्टिंग से ही बच्चे के ओरल हाइजीन का, उनके गम्स का, उनकी टीथ का साफ़ सफाई का ध्यान रखें। तो देखिए फ्रेंड्स, जब बात आती है बेबी के ओरल हाइजीन की तो पेरेंट्स के मन में ये सवाल आता है कि कौन सा टूथब्रश बच्चे के लिए अच्छा है, कौन सा टूथपेस्ट सेलेक्ट करना चाहिए। तो इन सब सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आज मैं बात करूंगी एक टूथपेस्ट के बारे में भी, जो कि है LuvLap naturals baby dent toothpaste. अगर आपने बेबी के लिए टूथपेस्ट सेलेक्ट करने के लिए आप ऑप्शंस देखना चाहते हैं तो आपको ये क्यों कंसिडर करना चाहिए। तो देखिए, पहले बात आती है कि बच्चों के दांतों को आपको कब से ब्रश करना स्टार्ट करना चाहिए। तो देखिए, जब आपके बेबी का जो है पहले दांत निकल जाए तो उस टाइम से आप बेबी के दांतों को ब्रश कर सकते हैं। और शुरुआत में आप बेबी के लिए जो है फिंगर ब्रश जो आते हैं वो यूज़ कर सकते हैं, जो कि सिलिकॉन के होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। उसके बाद जैसे जैसे बेबी की एज बढ़ती जाए तो आप बेबी की एज के अकॉर्डिंग जो है ब्रश चेंज कर सकते हैं। टूथब्रश में आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है सेलेक्ट करते हुए वो ये कि पहली चीज़ तो जो टूथब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं ना, सॉफ्ट होने चाहिए। सॉफ्ट इन द सेंस क्योंकि बच्चों के जो दांत या गम्स होते हैं वो बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, ज़्यादा हार्ड ब्रिसल्स वाले जो ब्रश हैं वो आपको यूज़ नहीं करने चाहिए। पर यह भी ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ब्रिसल्स भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि कई बच्चा ब्रश करता है तो ब्रश करते करते वो ब्रिसल्स बच्चे के जो मुंह में है वो ना चले जाएँ। नेक्स्ट चीज़ है कि आपको जो टूथब्रश सेलेक्ट करना है बेबी के लिए वो बेबी की एज के अकॉर्डिंग ही सेलेक्ट करें। आजकल मार्केट में अलग अलग तरह के टूथब्रश आ गए हैं, तो जो आपके बेबी की एज है उसके अकॉर्डिंग ही टूथब्रश यूज़ करें। थर्ड चीज़ आपको देखनी है कि जो टूथब्रश है वो ऐसा होना चाहिए कि उसका हैंडल पर ग्रिप जो है बेबी की अच्छे से आ जाए, क्योंकि देखिए आप बच्चे को जब टूथब्रश कराना स्टार्ट करते हैं तो अगर बेबी उसको अच्छे से होल्ड कर पाएगा तो वो ब्रश ब्रशिंग वाला जो प्रोसेस है उसको अच्छे से एंजॉय करेगा और आगे जाकर भी टूथब्रश में इंटरेस्ट शो करेगा, अच्छे से अपने दांतों को ब्रश करेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं कि कौन सा टूथब्रश बेबी के लिए सेलेक्ट करना चाहिए, कौन सा अच्छा रहता है जो कि बेबी को अच्छे से सूट भी हो जाए और बेबी आराम से उसको ब्रश कर भी पाए, तो ये जो वीडियो है मैं ऑलरेडी इस टॉपिक पर बना चुकी हूँ और इसका लिंक जो है यहाँ पर ऊपर है, आप वहाँ जाकर इसको देख सकते हैं। तो देखिए, टूथब्रश के बाद नेक्स्ट बात आती है टूथपेस्ट की। तो टूथपेस्ट आप अपने बेबी के लिए कब से यूज़ कर सकते हैं? जब आपका बेबी जो है बारह महीने का हो जाए और जब बच्चा जो है थोड़ा स्पिट करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि उसको आ, समझ में आने लग जाए कि थूकते कैसे हैं, क्योंकि देखिए टूथपेस्ट करने के बाद बेबी को अच्छे से गागल भी कराना होता है, तो इसके लिए जब बच्चा अच्छे से करने लग जाए उसके बाद से ही आप बेबी को टूथपेस्ट कराना स्टार्ट कर सकते हैं। तो बेबी के लिए जब आप टूथपेस्ट सेलेक्ट कर रहे हो तो आपको ऐसा टूथपेस्ट सेलेक्ट करना है जो कि फ्लोराइड फ्री हो। स्टार्टिंग के जो ईयर्स होते हैं उनमें बेबी के लिए फ्लोराइड फ्री टूथपेस्ट ही यूज़ करना चाहिए ताकि बेबी को किसी तरह का हार्म ना हो।
तो जैसे कि मैंने आपको बोला था कि आज की इस वीडियो में मैं आपको LuvLap naturals baby toothpaste के बारे में बताने वाली हूँ। तो देखिए, ये जो टूथपेस्ट है ये 12 मंथ प्लस बेबीज़ के लिए है, यानी कि आपका बेबी जब 12 महीने का हो जाए तब से आप इसको यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। ये जो प्रोडक्ट है इसमें जो स्पेशल चीज़ है वो ये है कि ये 100% नेचुरल है, एस एल एस फ्री है, फ्लोराइड फ्री है। इसके अलावा जो टूथपेस्ट है ये एडिटिव फ्री है। इसके अलावा इससे आपके बेबी के दांत जो हैं वो भी सफ़ेद रहेंगे, येलो येलो टीथ जो प्रॉब्लम रहती है ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये जो टूथपेस्ट है ये गम्स को सूद करता है और उनको हेल्दी रखता है। इसके अलावा ये प्लाक और बैक्टीरियल ग्रोथ को रिमूव करता है और उनको होने से भी रोकता है। और ये जो टूथपेस्ट है ये मेंटेन करता है न्यूट्रल पीएच लेवल को। और फ्रेंड्स, ये जो टूथपेस्ट है ना ये अलग-अलग फ्लेवर्स में भी अवेलेबल हैं, तो आपके बेबी को जो भी फ्लेवर अच्छा लगता है आप उसके अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए, ये तो आ, मैंने आपको बताया कि LuvLap के बेबी डेंट टूथपेस्ट में क्या स्पेशल है। तो अगर आप भी अपने बेबी के लिए टूथपेस्ट सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। और लास्ट में मैं आपको बताती हूँ कुछ टिप्स। जब अपने बेबी को टूथब्रश कराना स्टार्ट कराते हैं तो आपको इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। पहली चीज़ तो देखिए, आपको अपने बेबी को जो टूथब्रश कराना है वो मॉर्निंग में और नाइट में आप ज़रूर कराइए, दिन में दो बार ज़रूर कराना है। नेक्स्ट, आप बेबी के लिए जब भी टूथपेस्ट जब आप यूज़ कर रहे हो तो आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी यूज़ नहीं करनी है, एक चावल के जितना क्वांटिटी आपको यूज़ करना है। और फ्रेंड्स, स्टार्टिंग के चार साल तक आपको अपने बेबी के साथ जो है खड़े रहकर ही उनको ब्रश कराना चाहिए, क्योंकि बेबी को अगर आप अकेला छोड़ दें आपको लगेगा कि बेबी खुद से कर लेगा, तो वो अच्छे से देखिए क्लीन नहीं कर पाते हैं टीथ को। तो उनके साथ रहकर उनको मॉनिटर कीजिए, उनको देखिए वो किस तरीके से जो है ब्रशिंग कर रहे हैं, उनकी हेल्प कीजिए, उन्हें समझाइए कि किस तरीके से किस डायरेक्शन में आपको ब्रश करना है। उनको गम्स क्लीन करने के लिए भी सर्कुलर मोशन में आप बताइए, आप खुद उनकी हेल्प भी कर सकते हैं स्टार्टिंग में, क्योंकि अगर आप उनको मॉनिटर ही नहीं करेंगे तो वो खुद जल्दी से ब्रश करके जो है आ जाते हैं। तो चार साल की एज एक ऐसी एज होती है जब तक आपको बच्चे का ध्यान रखना चाहिए वो किस तरीके से ब्रश कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। अगर आप ये टूथपेस्ट जो LuvLap का है इसको चेक करना चाहते हैं, इसको ख़रीदना चाहते हैं, तो ये LuvLap और अमेज़ॉन की साइट पर अवेलेबल है। और साथ ही मैंने इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, आप वहां जाकर इसको चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया हो, आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आगे आने वाली नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। Thank you.